कथा याहा नाम स्वावलंबनं किम लज्जास्पदं इश्वर चंद्र विद्ध्या सागरहा वंग प्रदेशस्य ख्यातहा समाज सेवकहा आसीत समाज दोशान परिश्कर्तुम यतमानहा सहा स्वयं सामान्य जीवनं यापयतीस्म एकवारं सहा कोलकत्तातहा रेलयानेन ग्रामांतरं गतहा तत्र कस्यचित समारोहे तेन प्रमुखातित्धित्वेन भाशनम करणीय मासीत सहा रेलयानतहा अवतीर्णहा नाति दूरे कोपी युवकोपी अवतीर्णहा सहा स्वस्ययानपेटिकाम नेतुम भारवाहकस्य प्रतीक्षाम कुरवन नासीत कंचित कालम इश्वरचंद्रहा तंपश्यन न्यातवान यत सहा रेलयानतिकाम स्वस्ययानपेटिकाम स्वयमेव नेतुम नेच्छतीस्म पुरस्रुत्य इश्वरचंद्रहा तस्य यानपेटिकाम नेतुम इख्टवान सहा युव कहा इश्वरचंद्रहा निश्कांचनहा कहा पिस्यात इतिमत्वा तस्य हस्ते यानपेटिकाम दत्तवान वस्तुतहा सहा इश्वरचंद्रस्य भाषणम शुरोतुमेव तत्रागतहा आसीत किन्तु प्रत्यक्षरूपेण तम्न जानातिस्म अतहा सहा इश्वर चंद्रस्य सेवाम स्वीकृतवान स्थानकाद बहिरागत्य अश्वयानमारूढः इश्वर चंद्रहा यानपेटिकाम याने सास्थापईत्वा तथा सेवामूल्यम सविनयम अस्वीकृत्य स्वस्यनिवासम पादाभ्याम एवगतः सायंकाले सभायाम प्रमुखातिथिम दृष्टवा सहा इवकह नितराम चकितह लज्जितस्च प्रमुखातिथिही एव भारवाह करूपेण तस्य यान पेटिकाम नीतवान आसीत सभासमाप्त्यनंतरम युवकह वारम वारम इश्वरचंद्रस्य क्षमायाचनाम कृतवान इश्वरचंद्रह सुहास्य वदनेन तस्य सांत्वनम कृतवान अनेन सहा युवकह एकम पाठम पठितवान यत स्वस्यकारियम स्वयम एवकरणियम न तेन कोपी अवमानहा का लज्जा स्वावलंबने